Hard Hitting Vlogs.
Hello viewers, भाई आज के हमारे वीडियो का टॉपिक है संसद के गलियारे में वरुण गांधी और डिंपल यादव की एक मुलाकात 2024 के लिए आखिर क्या है इस मुलाकात के मायने। दोस्तों, दरअसल सपा मुखिया अखिलेश यादव की पत्नी व मैनपुरी से लोकसभा सांसद डिंपल यादव बीजेपी सांसद वरुण गांधी के साथ दिखाई दे रही हैं। वरुण गांधी भारतीय जनता पार्टी से पीलीभीत लोकसभा सीट से सांसद हैं। ये वायरल हो रही तस्वीर लोकसभा की लॉबी की बताई जा रही है। इस वक्त मानसून सत्र चल रहा है। इसमें हिस्सा लेने के लिए दोनों दलों के सांसद संसद पहुंचे थे। फिलहाल इस तस्वीर में डिंपल यादव और वरुण गांधी एक दूसरे से क्या बात कर रहे हैं ये तो सामने नहीं आया है, लेकिन फिर भी चुनावी मौसम में इस तरह से सपा सांसद और बीजेपी सांसद की एक फ़ोटो वायरल होने से सियासी पारा जरूर चढ़ गया है। दोस्तों, वहीं एक तस्वीर के वायरल होने से राजनीतिक गलियारों में लोग तरह तरह की चर्चाएं कर रहे हैं। चर्चा ये भी हो रही है कि क्या वरुण गांधी आगामी लोकसभा चुनाव से पहले कोई बड़ा कदम उठाने वाले हैं, क्योंकि वरुण गांधी बीजेपी से सांसद रहते हुए भी सरकार के खिलाफ मुखर रहते हैं। वरुण गांधी बेरोजगारी, किसान, अग्निवीर योजना जैसे तमाम मुद्दों के साथ ही अपनी सरकार की योजनाओं को लेकर समय-समय पर सोशल मीडिया के जरिए भी अपनी बात रखते हुए नजर आते हैं। इसके कारण कहीं न कहीं बीजेपी सरकार के लिए मुश्किलें खड़ी हो जाती हैं। यही वजह है कि वरुण हमेशा चर्चा में बने रहते हैं और लोकसभा चुनाव से पहले पाला बदलने की भी समय-समय पर चर्चाएं चलती रही हैं। दोस्तों, इस दौरान ये दावा भी किया जा रहा है कि बीजेपी में रहते अपनी सरकार की योजनाओं की कड़ी आलोचना करने के चलते बीते विधानसभा चुनाव के दौरान चर्चा थी कि वरुण गांधी बीजेपी का साथ छोड़ समाजवादी पार्टी गठबंधन में शामिल हो सकते हैं। दावा है कि इसके लिए उनकी अखिलेश यादव से बातचीत भी हुई थी, लेकिन उस वक्त ऐसा नहीं हुआ था। इसी साल शुरुआती महीने में वरुण गांधी के समाजवादी पार्टी में शामिल होने की अटकलों को लेकर जब समाजवादी नेता शिवपाल यादव से पूछा गया तो उन्होंने कहा था कि भ्रष्ट भाजपा सरकार को सत्ता से बाहर करने वाले सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, उधर वरुण गांधी और अखिलेश यादव एक दूसरे की तारीफ भी कर चुके हैं। समाजवादी पार्टी मुखिया अखिलेश यादव ने एक बयान में बीजेपी सांसद वरुण गांधी को लेकर कहा था कि वरुण गांधी अच्छे नेता हैं, यदि समाजवादी पार्टी में आते हैं तो उनका स्वागत है। हालांकि वरुण के सपा के साथ साथ कांग्रेस में भी जाने की अटकलें लग रही थीं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने एक सवाल के जवाब में कहा था कि वरुण गांधी को गले लगा सकता हूं, लेकिन उनकी विचारधारा को स्वीकार नहीं कर सकता।
इन्हीं कयासबाजी के बीच अब जब एक बार फिर देश का चुनाव नज़दीक आ रहा है तो फिर से वरुण गांधी को लेकर तम तमाम तरह की चर्चाएं होने लगी हैं। वहीं समाजवादी पार्टी सांसद व अखिलेश यादव की पत्नी डिंपल यादव से वरुण गांधी की मुलाकात करते हुए वायरल हुई तस्वीर ने इस बात को और हवा दे दी है। बताते चलें कि सुल्तानपुर से सांसद मेनका गांधी के बेटे वरुण गांधी ने अपने कैरियर की शुरुआत 2009 में पीलीभीत से भाजपा सांसद के तौर पर की थी। इसके बाद उनका कद भाजपा में बढ़ता गया और उन्हें राष्ट्रीय महासचिव बना दिया गया। उनकी पहचान फायर नेता के तौर पर भी हुई। 2015 में अचानक उनका ग्राफ नीचे गिरने लगा। पहले उन्हें भाजपा के राष्ट्रीय महासचिव और पश्चिम बंगाल के प्रभारी पद से हटाया गया। उस वक्त चर्चा हुई कि वरुण ने बतौर पश्चिम बंगाल प्रभारी वहां हुई मोदी की रैली को सफल नहीं बताया था। इसके बाद वरुण ने 2016 में प्रयागराज में हुई भाजपा की राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में अपने खूब पोस्टर बैनर लगवा दिए थे, तो इस तो इसे खुद को सीएम फेस की तरह पेश करना माना गया था। भाजपा आलाकमान उनसे नाराज हुआ तो वरुण ने खुद भी खुद भी दूरी बना ली। भाजपा के संगठनात्मक कार्यक्रमों से उनकी गैर हाजिरी चर्चा का विषय बनने लगी। इसके बाद 2017 के विधानसभा चुनाव में वह भाजपा के स्टार प्रचारकों की सूची से बाहर हो गए। तब से वह लगातार भाजपा सरकार पर हमलावर हैं। जब 2019 में मोदी सरकार 2.0 बनी तो वरुण की मां मेनका गांधी को कैबिनेट में भी नहीं लिया गया। 2021 में वरुण और सुल्तानपुर के सांसद मेनका दोनों भाजपा की राष्ट्रीय कार्य समिति से भी बाहर हो गए। कहा जा रहा है कि बीजेपी के कई बड़े नेता इस बार दोनों को लोकसभा का टिकट न देने के पक्ष में हैं। दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.